स्वागत है आपका हमारे चैनल इजी सिलाइज सेंटर में हमें सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले देखने के लिए गंटी को दवाना ना भूलें हेलो फ्रेंड्स आज हम सिखेंगे लहंगे की कटिंग हमें बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि लहंगे की कटिंग हमें सिखना है और सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है जब किसी भी साइज का लहंगा हमें बनाना होता है तो यह लहंगा हम बहुत ही आसानी से सिखेंगे और प्लीज वीडियो को पूरा देखे इसके बाद आपको कोई भी तकलिफ नहीं होगी यह देखे यह कमर है यह लंबाई है और देख सकते आप यह कमर का साइज है यह हमने 28 अगर लेते हैं और यह लंबाई कोई साइज का आपको हम आजब फर्मूला बता देंगे यह कोई साइ गेरा तो चली सुरू करते हैं यह कमर है त कहले है और यह देखिए कलिया है एक दो है कि folded चार single पांच है मिलेते हैं कि आगे के साथ six चेकलिया और पीछे के साथ 6 कलिया तो आगे पीछे मिला कर छेचे 12 कलिया हो गई ठीक है यहां भी वैसा ही होगा आगे पीछे 12 सेम तो हम ये कन्फूज हो जाते हैं कि क्या हम दिवाइट करें और क्या भागा करें कि एक कली की चोड़ा कितनी आएगी तो हम कले की 28 चलिए मान लेते हैं कमर 28 है ठीक है 28 यह देखिए और कलिया है 12 अबरे पास आगे पीछे मिला कर 12 कलिया है ठीक है ओके यह 28 है कमर 28 की साथ लिए कोई सबी साइज आज हम आपको कंप्लीट करवा देंगे यह देखिए जब 12 कली से आप दिवाइट करोगे 28 को यह थोड़ा से कल्कुलेट आप कर सकते हैं या तो आप यह ही कल्कुलेट कर ले या फिर आपके पास कल्कुलेटर होगा वहां से कर लेते हैं तो यह दो इंच और आधे इंच के आसपास यानि सवादो और आधे इंच के आसपास यह होगा तो चलिए कल्कुलेटर बद से यह देखे यह दूपांट ट्री त्री आगे इनके सवा दो से थोड़ा उपर यह देख एक कल्ली की चोड़ाई जो है उपर की तरफ सवा दो या अडाय के आसपास होगा अब आप सुचेंगे कि इसमें मार्जिंग आपने जोड़ा नहीं तो इसमें कोई घपराने वाली बात नहीं है आप यहां से आप यह देखे अगर यह चोड़ाई है यह देखें चोड़ाई की बात कर रहा हूं कली की चोड़ाई अगर अधाय इंच है तो आप यहां से इसे आधाय छोड़ दें यहां से आधाय इंच इस साइड की तरफ छोड़ दें यह देखे ऐसे अग कम भी हो सकता है जदा भी हो सकता है यह देखिए यह बीच का अडा इंच और आदा इंच इधर आदा इंच उदर यह थो गई उपर की बात ओके इउपर का आपका कली तैयार हो गया है क्या साइज रखना याप सीख चुके होंगे अशा करता हूं अब चलिए नीचे की बात करते हैं यह घेरा जो है इसमें बहुत ज्यादा कंशूजन होता है कि 5 मिटर घेरा है तो हम एक की चोड़ाई कितनी ले कि 5 मिटर आ जाए तो चलिए भी कनफिज़ाई दूर कर देता हैं यह हमने चोड़ाई लिया 5 मिटर ठीक है पाइच तुल यानि आगे आधा रहाई मीटर और पीछे रहाई मीटर पाउच मिल्ट टोटल है तो आप इसे सीए में कनवर्ट करना सीखिए यानि कि एक मीटर में 100 सेंटीमिटर होते हैं यह आप जान जाइए यह देखिए एक मीटर बराबर सेंटिमेटर होता है यह आपको पता है यह देखिए एक मेरे बढ़ियां यह यह सेंटिमेटरन इसको आप इंच में नहीं आप मीटर में भाग किजिएगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा आपसीन से किजिएगा तो बहुत कि बढ़ियां ये बैठेगा इसलिए तो पांस मीटर के हो गए हमारे पास 500 सेंटिमेटर ध्यान दीजेगा मेरे बात को पांस मीटर का 500 सेंटिमेटर हो जाता है अब इसे क्या करना है आप समझ गए होंगे इसे भी हमें 12 से डिवाइट करना है यह देखें 500 सेंट यह हमारा 500 सेंट त्यार होगे थोड़ा साब पढ़े लिखें होंगे तो यह चीज आसानी से कर सकते हैं वीडियो का आप दो बार तीन बार ध्यान से देखें बहुत यह आसान है यह चलिए यह यह देखिए 500 माउस साइस से कामनी कर रहा है तो यह पांसो यह हमारी बारा का लिया डिवाइड बाई बारा यह आप यह दिवाइट कर लेंगे तो 41 पॉइंट कुछ आएगा यह देखिए यह समझना बहुत यह आसान है यह देखिए इसको आप आराम से डिवाइट कर लिजिए यह आएगा 41 पॉइंट कुछ आएगा यह हिसाब करना बहुत ज़रूर है आपको दोस्तों यह हिसाब अगर आप कर लिए तो किसी भी साइज में किसी भी मेजरमेंट में आप धोखा नहीं खा सकते आप इक्वेल वहाँ पे बैठा लोगे कोई दिक्कत नहीं आगे आपको और आप कभी किसी भी साइज में कंफ्यूज नहीं हुएगा यह थोड़ा सा मेहनत किजिए आप है तो यह बहुत आसान अगर थोड़े से पढ़े लिख्या आप हो यह चीज हो जाएगी बहुत ही आसानी से और वीडियो को पुरा देखिए एक साइज और हम आप करके बता यह देखिए यह एकतालीस साड़ेक तालीस साड़ेक तालीस साड़ेक तालीस सीयम होगी एक की चोड़ाई ठीक है अगर आपको नहीं आ रहा तो यह कल्कुलेट में कर लेता है इस तरीके से यह देखिए 500 डिवाइड़ेद लाए बारा इसकल तो इकतारीस पांड शिक्स यानिकी एक इंच का दो वाद देखिए रहे हैं यह होगया उपर काड़ाई नीचे का एक तालीस साड़ेक तालीस देखेए यह आप एक कली की चोड़ाई नीचे की और उपर की काटिए गा आप धिध्यान रखी के सीयम में है उपर वाला इंच में है नहीं रखेगा यह चलिए अब आपको एक और साइज हम बता जते हैं तरकि आपको नहीं कि यह दुसरी साइज में होगा कि नहीं चलिए हम कमर लेते हैं 32 इंच माल यह बार लिये हम 32 यह देखें यह भी हम लेलिया सोला करी लेतें चलिए कली इस बार हमने ज्यादा बढ़ा दी जिस तरीके का मूड आप कर सकते उस तरीके से बन सकता है यह देखे सोला आप इसको जब हम भाग देंगे तो यह आजाएगा दो इंच यानि कि एक कली की चोड़ाई होगी दो इंच और आप कि जोड़ देंगी ओधिकत्根े दोनो शाइट अाधा-दा इंच यह देखे चे के लिए दो दीष्य होंगी कि आठक लिए सोरी आठक लिए होंगी जोजेंज की जब हम करेंगे तो आठका लिया सोलेंच हो जाएंगे और बैक साइड तो लाइंच याने 32 इंच कमर तेया हो जाएंगे हमारी नीचे का हम देते चले 4 मिटर ये देखिए 400 को हम जब सोलो से डिवाइट करेंगे तो हमें मिलेगा यह सीम में करना हमें याद रखें चार में चार मेंटर इसकेल तो चार सो चलिया यह देखिए हमें 25 स्यम मिलेगा आप पैसे जब डिवाइट किजीगा आप आपको 25 स्यंटीमेटर मिलेगा एक कली की चोड़ाई आप 25 स्यंटीमेटर रख जीए आपको करते हैं लुपाइब कर ची करता है मुदा में खास की नहीं है है हाँ सआफ लंबाई ले लिए माल लेताम से इले स्टैनल उंबाई गहां कि टाली एलै कि लंभाई और उपर के डैर का हम रखेंगे दो इंच मार दें यानिक दो बेट लगाएंगे हम दो इंच छोड़ेंगे तो हमर पास कली की लंबाई हो गई 38 इंच यह देखें यह दो इंच हमर पास बेल्ट हमें लगाना है ओके उसके बाद हमें क्या करना है मतरिक आर्थिस आप कली काट लीजिए और उसमें आधायंच उपर आधायंच उपर आप छोड़ दीजिए कोई डिफिकल्टी है ठीक है आधायंच उपर हैं तो सुनिये में क्या कह रहा हूं आधायंच उपर के साइड और आधायंच नीचे के साइड यानिक आप पट्टा जोड़ेंगे वह दो इसका अलग हो जाएगी और इधर आपका जो ह है नीचे साइड आप कुछी पटा लाके अंदर साइड फॉल कर सकते हैं ठीक है तो इस तरीके से हमने बहुत ही आसान तरीके से यह सीखा है आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और दोस्तों में यह शेयर कर दिए ताकि वह भी कुछ ज्यान की प्राप् आप क्लिक करके देख सकते हैं पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत में आभरी रहूंगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज सब्सक्राइब कर ले आपका दिन मंगल में हो जैहिन